ओम श्री गणेशाय नमः। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे। Story name is Devil Angle and this story is begin from chapter 40 to 41 and guys don't forget to share your reviews and put on your earphones before starting the video for better experience. तो चलिए शुरू करते हैं। मोनालिसा काहिरा को छू भी पाती उससे पहले ही राणा ने उसे जोर से धक्का दे दिया। धक्का लगने की वजह से मोनालिसा दूर जा गिरी। अपनी बहन को गिरते देख शौर्य गुस्से से बोला, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी बहन को धक्का देने की? अब देखो मैं तुम्हारे साथ क्या करता हूँ। शौर्य अपने आदमियों को आवाज लगाने लगा, लेकिन उसके बुलाने पर भी जब उसका कोई आदमी नहीं आया तो वह घबराने लगा। राणा बोला, कोई नहीं आएगा क्योंकि सब भगवान को प्यारे हो गए, लेकिन अब मैं तुम्हें नहीं छोड़ने वाला। तुम लोगों ने अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती की है। हुकुम रानी सा को अगवा करके तूने हमारे हुकुम सा से दुश्मनी मोल ले ली है। राणा ने अपने गार्ड को आवाज लगाते हुए कहा, ले जाओ इन दोनों को राजस्थान की सैर पर, इन्हें भी तो शैतान से मिलने का मौका मिलना चाहिए। सारे गार्ड्स ने अपना सिर हिला दिया और शौर्य और मोनालिसा को वहां से ले गए। राणा ने काहिरा को देखा, फिर पानी का गिलास उठाकर काहिरा के चेहरे पर पानी के छींटे मारे। एक मिनट बाद ही काहिरा को धीरे धीरे होश आने लगा। आंखें खुलते ही काहिरा को राणा का चेहरा नजर आया। काहिरा बोली, राणा भाई आप आ गए। राणा अपना सिर झुकाकर बोला, अगर आप मुझे घंटी का बटन प्रेस नहीं करती तो शायद मुझे कुछ टाइम लग जाता। राणा अपने घुटनों पर बैठ गया और बोला, हुकुम रानी सा, मैं आपका ध्यान अच्छे से नहीं रख पाया, इसके लिए आप मुझे जो सजा देना चाहती है दे सकती है, मुझे आपसे कोई शिकायत नहीं होगी। काहिरा खड़ी हुई और राणा को खड़ा करते हुए बोली, राणा भाई मैं आपको लोकेशन भेजती या नहीं भेजती मुझे पता है आप मुझे कुछ नहीं होने देते, और मैंने आपको कितनी बार कहा है कि आप मुझे हुकुम रानी सा मत बोला कीजिए, आप मुझे बाकी सब की तरह एंजल बोल सकते हैं। राणा अपना सिर उठाकर बोला, लेकिन हुकुम रानी सा मैं आपको कैसे? काहिरा बोली, अगर आप मुझे अपनी बहन मानते हैं तो आप मुझे एंजल ही बोलेंगे। राणा ने हाँ में अपना सिर हिला दिया। काहिरा की नज़र उसकी घड़ी पर गई। काहिरा घबराते हुए बोली, हे भोलेनाथ, रात होने को आई है और मैं यहाँ अभी तक बेहोश पड़ी थी। काहिरा बाहर की ओर जाते हुए बोली, राणा भाई जल्दी चलिए, अगर मुझे और देर हो गई ना तो ना जाने मुझसे क्या क्या पूछा जाएगा। राणा भी काहिरा के पीछे जाने लगा। काहिरा जाकर राणा की कार में बैठ गई। राणा ड्राइविंग सीट पर बैठकर जैसे ही कार चलाने वाला था तभी काहिरा की नज़र राणा के जख्मी हाथ पर गया। राणा के हाथ में जख्म देखकर काहिरा को याद आया कि जब वह कांच पर पैर रखने वाली थी तभी राणा ने उस कांच पर हाथ रख दिया था। काहिरा ने राम के हाथ को अपने हाथ में लेकर बोली, भाई आपको तो चोट आई है। काहिरा कार के डैशबोर्ड में फर्स्ट एड बॉक्स ढूंढने लगी। राणा अपना हाथ पीछे करते हुए बोला, मैं बिल्कुल ठीक हूँ और ये तो छोटी सी चोट है। काहिरा फ़र्स्ट एड निकालते हुए बोली, यह आपको छोटी सी चोट लग रही है। काहिरा एंटीसेप्टिक से राना के जख्म को साफ़ करने लगी। राना काहिरा को नम आँखों से देखने लगा। काहिरा राना के हाथ में पट्टी बांधकर जैसे ही अपना सिर ऊपर किया, उसे राना की नम आँखें दिखी। काहिरा परेशानी में बोली, क्या हुआ भाई, आप रो क्यों रहे हो, क्या आपको दर्द हो रहा है? राना अपने आँसू पोंछते हुए बोला, नहीं, किसी की याद आ गई। काहिरा क्यूरियोसिटी से बोली, अच्छा आपको किसकी याद आ रही है? राना कार स्टार्ट करते हुए बोला, वह मेरी बहन जैसी थी, या ये कहूँ कि बहन से भी बढ़कर। काहिरा बोली, क्या वह मेरी तरह क्यूट और ब्यूटीफुल थी? राना काहिरा की बात पर मुस्कराने लगा। वह मुस्कराते हुए ही बोला, हाँ, वह बिल्कुल तुम्हारी तरह ही थी। कुछ देर में काहिरा सिंघानिया मेंशन के बाहर खड़ी थी। काहिरा राना को बाय बोलकर अपनी कार में बैठ गई और अंदर चली गई। अंदर सब काहिरा का ही इंतजार कर रहे थे। अहिर जी काहिरा को गले लगाकर बोले, एंजल तुम कहाँ रह गई थी, तुम्हें पता है हम सब कितना डर गए थे। काहिरा बोली, मुझे बहुत भूख लगी है। काहिरा जी बोली, तुम फ्रेश होकर आओ, तब तक मैं खाना लगाने को कहती हूँ। काहिरा मुस्कराते हुए ऊपर भाग गई। कुछ देर बाद वह वापस नीचे आ गई। राजस्थान जैसलमेर आद्र महल में डाइनिंग टेबल पर बैठा खाना खा रहा था। एक नौकर आया और बोला, हुकुम सा कुशल जी आए हैं। आद्र खाना खाते हुए बोला, कुशल को स्टडी में भेज दो। आद्र अपना डिनर कंप्लीट कर स्टडी में चला गया। कुशल सोफे पर बैठा आद्र का इंतजार कर रहा था। आद्र के आते ही कुशल खड़ा हो गया। आद्र सामने वाले सोफे पर एक किंग की तरह बैठ गया। कुशल बोला, हुकुम सा राना ने उन दोनों को राजस्थान के लिए भेज दिया है, कुछ देर बाद वह दोनों राजस्थान में होंगे। इतना बोल कुशल कुछ देर के लिए चुप हो गया। फिर बोला, जोधपुर के राजा अशोक कुमार और उनका पूरा परिवार आपके लिए कुछ बड़ा प्लान कर रहे हैं और वह सब हुक्म रानी सा को भी ढूंढ रहे हैं। आद्र बड़ी शांति से बोला, राना से कहो कि काहिरा की सिक्योरिटी बढ़ा दें, जब वह दोनों आ जाए तो मुझे तुरंत बता देना, और हाँ अशोक और अमर पर नज़र रखना और उस मोनिका पर खास नज़र रखना, बाकी जो करना है उन्हें करने दो। क्या तुम्हें पता चला कि दो साल पहले लंदन में पर किसने अटैक किया था? कुशल बोला, नहीं हुकुम सा, हमने बहुत कोशिश की लेकिन वह इंसान बहुत शातिर है। आद्र कुछ सोचते हुए बोला, उसका पता चला जिसने मुझे बचाया था? कुशल अपना सिर हिलाते हुए बोला, नहीं हुकुम सा, उनका भी कुछ पता नहीं चला। आद्र बोला, ठीक है, लेकिन फिर भी कोशिश जारी रखो। कुशल आद्र को ग्रीट कर वहां से चला गया। आद्र ने अपना फोन निकाला और काहिरा को फोन लगा दिया। काहिरा ने पहली रिंग में ही आद्र का फोन उठा लिया। आद्र काहिरा से बोला, तो कैसा रहा तुम्हारा किडनैपिंग का एक्सपीरियंस, तुम्हें अच्छा तो लगा होगा ना? आद्र की बात सुनकर काहिरा कहीं खो गई। आद्र बोला, little angel are you okay? Kahira होश में आते हुए बोली, हाँ मैं ठीक हूँ। आद्र बोला, तुम मुझे एक बात बताओ, तुम्हें मुसीबतों से प्यार है या फिर मुसीबतों को तुमसे प्यार है?
काहिरा आद्र की बात पर मुस्कुराते हुए बोली, वो क्या है ना, मैं इतनी क्यूट, ब्यूटीफुल और इंटेलिजेंट हूँ कि मुसीबत मुझसे जलती है, लेकिन जब से उसे पता चला है कि इस एंजल को प्रोटेक्ट करने के लिए उसका डेविल आ गया है, तब से ही वह मुझसे और ज़्यादा जलने लगी है। आद्र मुस्कुराते हुए बोला, तो उस मुसीबत से बोल देना कि तुम्हारा डेविल हमेशा तुम्हें प्रोटेक्ट करेगा। काहिरा चेहरे पर एक प्यारी सी स्माइल आ गई, वह बोली, you are my saviour devil. Kahira थोड़ी मायूसी से बोली, devil I miss you. Aadra बोला, miss you too my little angel. Kahira बोली, डेविल हम सबको कब बताएंगे, मुझे ऐसे छुप कर कोई भी चीज़ करना पसंद नहीं। आद्र एक अजीब सी स्माइल के साथ बोला, बहुत जल्द बताएंगे लिटिल एंजल, थोड़ा सा इंतजार कर लो मेरे लिए। कुछ और देर बात करने के बाद काहिरा सोने चली गई। वहीं आद्र वहीं सोफे पर बैठ गया। उसकी आंखों के सामने एक दृश्य चलने लगा। एक समुद्र में एक बड़ी शिप चल रही थी। आसमान में अंधेरा छाया हुआ था। वह समुद्र एकदम शांत था। वहां सिर्फ शिप के चलने की आवाज आ रही थी। अचानक उस शिप पर कुछ लोग आ गए और वहां गन चलने की आवाजें आने लगी। एक 22 साल का लड़का जो वहां खड़ा था, उसने पीछे मुड़कर देखा, उसके सारे गार्ड मारे जा चुके थे। चांद की रोशनी में वह लड़का बहुत हैंडसम लग रहा था। वह लड़का कोई और नहीं आद्र था। आद्र को कुछ लोगों ने घेर लिया। आद्र उन सबको बड़ी आराम से देख रहा था। एक आदमी जैसे ही आद्र को मारने वाला था, आद्र ने उससे पहले ही उस आदमी को मार डाला। ये सब इतना जल्दी हुआ कि किसी को समझ ही नहीं आया कि अभी हुआ क्या है। आद्र ने जल्द ही उन सबको भी मार डाला। आद्र जैसे ही पलटा, किसी ने उसके पेट खंजर उतार दिया। आद्र अभी भी आराम से खड़ा था। आद्र के सामने एक आदमी खड़ा था जिसने अपना चेहरा छुपा रखा था। आद्र ने अपने पेट में खंजर निकाला और सामने वाले के सीने में उतार दिया। खंजर पर जहर लगा था, जिस वजह से आद्र का सिर घूमने लगा। उस आदमी ने अपने लोगों को आद्र को पकड़ने को बोला। वह सब आद्र को पकड़ पाते उससे पहले ही आद्र समुद्र में कूद गया। वह आदमी चिल्लाकर बोला, आद्र को पकड़ कर कैद कर लो। आद्र के कानों में उस आदमी की आवाज चुकी थी। ऊपर खड़ा वह आदमी धीरे धीरे पैरालाइज हो गया। आद्र बहते बहते किनारे तक पहुंच गया था, लेकिन अब वह भी पैरालाइज हो गया। उस आदमी के गार्ड आद्र को ढूंढते हुए उसी ओर आ रहे थे। अचानक आद्र को अपने आर्म पर एक सॉफ्ट सी चीज महसूस हुई। आद्र को महसूस हुआ कि कोई उसे खींचकर किनारे से दूर ले जा रहा है। आद्र ने अपनी धुंधली होती आंखों से देखा, एक लड़की जिसकी चेहरे पर एक मास्क लगा था, वह उसके पेट को प्रेस करने लगी। कुछ देर में आद्र के मुंह से ढेर सारा पानी बाहर निकला। उस लड़की ने अपने हाथ आद्र के जख्म पर रखा। वह लड़की जैसे तैसे करके आद्र को वहां से लेकर निकल गई। आद्र अपनी यादों से बाहर आते हुए बोला, you are my saviour, I don't know who are you but I know the one, I will find you. Aadra को डिस्टर्ब करते हुए आद्र का फोन बजा। कॉल कुशल का था। आद्र ने बिना कुछ बोले फोन कान से लगा लिया। दूसरी तरफ से कुशल की आवाज आई, हुकुम सा, वह दोनों हमारे टॉर्चर रूम में है।
आद्र ने बिना कुछ बोले फोन काट दिया और वहां से निकल गया। कुछ देर बाद आद्र की कार एक बंगलों के सामने आकर रुकी। आद्र की कार के आगे पीछे की कार थी। उन कार में से कई सारे बॉडीगार्ड्स निकले और आद्र की कार को चारों तरफ से घेर लिया। एक गार्ड ने जल्दी से कार का डोर ओपन किया। आद्र किसी डेविल की तरह कार से निकला। इस वक्त आद्र में से एक खतरनाक ओरा निकल रहा था। आद्र जैसे ही बंगलों के अंदर आया, वहां कुशल, मनन और शिव उसी का इंतजार कर रहे थे। आद्र बड़े ही डेंजरस तरीके से चल रहा था। आद्र के पीछे पीछे शिव, मनन और कुशल चल रहे थे। आद्र टोचर रूम में जाकर अपनी किंग चेयर पर बैठ गया। कुशल और मनन ने शौर्य और मोनालिसा को आद्र के पैरों में गिरा दिया। मोनालिसा ने जैसे ही आद्र को देखा वह खुश हो गई। मोनालिसा खड़ी होकर आद्र के पास जाने लगी। मोनालिसा आद्र को छू पाती उससे पहले वहां एक फीमेल बॉडीगार्ड आई और मोनालिसा के बाल को पकड़ फर्श पर फेंक दिया। आद्र शौर्य को अपनी जानलेवा नजरों से घूरते हुए शांत मगर सर्द आवाज में बोला, तूने मेरी लिटिल एंजल को किडनैप करवाने की हिम्मत कैसे की? शौर्य हिम्मत करते हुए बोला, हमने किसी लिटिल एंजल को किडनैप नहीं किया, हमने उस बिकाऊ लड़की को किडनैप करवाया था। मोनालिसा ने इस वक्त एक शॉर्ट ड्रेस पहनी थी। मोनालिसा ने अपनी ड्रेस को नीचे किया और बोली, हुकुम सा भाई सही बोल रहे हैं, हमने किसी बच्ची को किडनैप नहीं किया, हमने तो उस दो कौड़ी की वाहियात लड़की को किडनैप किया था। वह आपके मोनालिसा ने इस वक्त एक शॉर्ट ड्रेस पहनी थी। उसने उस ड्रेस को नीचे किया जिससे उसके क्लीवेज शो होने लगे। मोनालिसा शर्माते हुए बोली, हुकुम सा भाई सही कह रहे हैं, हमने किसी बच्ची को किडनैप नहीं किया, हमने उस दो कौड़ी की वाहियात लड़की को किडनैप किया था। हुकुम सा वह लड़की आपके लिए बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, आपके लिए तो सबसे बेस्ट में ही रहूंगी। आद्र ने मोनालिसा को एक नज़र देखा तक नहीं। आद्र कुशल से बोला, इन दोनों ने लिटिल एंजल को क्यों किडनैप किया था? कुशल सिर नीचे झुकाकर डरते हुए बोला, हुकुम सा इन्होंने हुकुम रानी सा को इसलिए किडनैप किया था ताकि ये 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 कुशल से आगे कुछ बोला ही नहीं जा रहा था। आद्रजा की बात अच्छे से समझ था जिससे उसकी आंखों में खून उतर आया। आद्र ने कसकर अपनी आंखें बंद कर ली। कुछ देर बाद आद्र ने अचानक अपनी आंखें बंद कर ली। उसकी आंखें खून की तरह लाल थी। आद्र से एक डेंजरस वाइबस निकल रही थी। सबकी नज़र जैसे ही आद्र पर पड़ी वह डर कर दो कदम पीछे हट गए। शौर्य और मोनालिसा तो डर से कांपने लगे। डर के मारे वह पसीने से तरबतर हो गए। आद्र कुशल से बोला, कोई तुम्हारी हुकुम रानी सा के लिए बुरा सोच रहा है और तुम यहाँ चुपचाप खड़े हो। कुशल ने अपनी जेब से एक पैकेट निकाला। उस पैकेट में सफ़ेद रंग का पाउडर था। कुशल ने वह पाउडर दोनों के मुंह में डाल दिया। आद्र सर्द आवाज में बोला, तुम्हें ड्रग दिया गया है और आगे क्या होगा यह मुझे बताने की जरूरत नहीं है। आद्र ने मनन की ओर देखा तो मनन ने हाँ में अपना सिर हिला दिया और एक गार्ड को इशारा किया। वह गार्ड वहां से चला गया। कुछ देर बाद गार्ड के पीछे पीछे कई सारे लड़के और लड़कियां अंदर आए। आद्र अपनी आंखें बंद कर अपना सिर चेयर के क्राउन से टिका कर बैठा था। शिव मनन से बोला, मुझे एक बात समझ नहीं आ रही है। मनन मुंह बनाते हुए बोला, आपको कभी कोई बात समझ भी आती है क्या? शिव मनन की बात पर चिढ़ गया, लेकिन फिर मनन की बात इग्नोर कर बोला, ये डेविल तो एंजल से नफरत करता है ना, तो फिर इसे क्यों इतना फर्क पड़ रहा है? कहीं इसे एंजल से प्यार तो नहीं हो गया? शिव की बात पर मनन ने शिव की ओर देखा, फिर दोनों के चेहरे पर एक स्माइल आ गई। आद्र आंखें बंद किए हुए ही उन सभी लड़के और लड़कियों से बोला, take these two away from here and have fun as you want but remember they these two should not die now take them away from here. Aadra की बात सुनकर लड़कियों ने मोनालिसा को उठाया और लड़कों ने शौर्य को उठाया और वह उन दोनों को लेकर वहां से निकल गए। पाँच मिनट बाद आद्र के कानों में चिल्लाने की आवाज़ें आने लगीं। उन आवाज़ों को सुनकर आद्र के होठों पर एक खतरनाक मुस्कान आ गई। आद्र मन ही मन बोला, जो तुम्हें मेरे अलावा नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेगा या मेरी तरह छूना चाहेगा, अगर किसी ने इस बारे सोचा भी तो मैं उसकी जिंदगी नरक बना दूंगा। वह मौत मांगेगा लेकिन उसे मौत नहीं मिलेगी, फिर चाहे वह कोई भी क्यों ना हो, कोई भी। आद्र इस वक्त एक साइको लग रहा था। आद्र ने अपनी आंखें खोली और वहां से जाते हुए बोला, इन दोनों को कैद करके रखना और स्पेशल ट्रीटमेंट देते रहना। कुशल ने अपना सिर हिला दिया। मनन और शिव भी आद्र के पीछे पीछे जाने लगे। आद्र जैसे ही कार में बैठा, शिव और मनन भी आद्र की कार में बैठ गए। आद्र ने एक नज़र दोनों को देखा, फिर अपना सिर सीट से टिकाकर आंखें बंद कर ली। शिव आद्र से दूर खिसकते हुए बोला, मैं एक बात पूछूं? पूछ ही लेता हूँ, क्या तुझे एंजल से प्यार हो गया है? शिव की बात सुनकर आद्र ने झटके से अपनी आंखें खोल दी। उसकी आंखों के सामने काहिरा की हर हरकत चलने लगी। शिव आगे बोला, देख यार, मैं रहा हूँ, अभी भी वक्त है, संभल जा, वरना बाद में तुझे पछताने का मौका भी नहीं मिलेगा। वह बहुत मासूम है, उससे उसकी मासूमियत मत छीन। अगर तूने उससे उसकी मासूमियत छीन ली ना तो तुम खुद को कभी माफ नहीं कर पाएगा। आद्र बिना शिव की तरफ देखे बोला, मासूम? वह कोई मासूम लड़की नहीं है, वह बहुत ही चालाक लड़की है और जब मैं कुछ गलत कर ही नहीं रहा हूँ तो माफ़ी और पछताने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। और रही बात प्यार की, तो तू अच्छे से जानता है मुझे उस चालाक लड़की से कभी प्यार नहीं हो सकता, क्योंकि ये दिल बचपन से ही किसी और की अमानत है। आद्र ने अपना चेहरा शिव की तरफ किया और बोला, और हाँ, आज के बाद मुझे इस टॉपिक पर कोई बात नहीं करनी। आद्र की आंखों में इस वक्त लाल रंग की डोरियों का जाल बिछा था। उसकी आंखों इस वक्त एक नमी थी, दर्द था, नफरत थी और एक कसमकश थी। दिन धीरे धीरे गुजरने लगे। दिल्ली यूनिवर्सिटी। काहिरा जैसे कॉलेज के अंदर आई, उसे नोटिस बोर्ड पर भीड़ लगी दिखी। काहिरा अनिका से बोली, यहाँ क्या पानी पूरी बट रही है जो ये सब ऐसे भीड़ लगाकर खड़े हैं? अनिका भी अपनी नज़र उस भीड़ पर करते हुए बोली, बात तो तू बिल्कुल सही कह रही है, तू यही रुक, मैं देखकर आती हूँ कि आखिर बात क्या है। काहिरा की नज़र भीड़ के बीच फंसे सचिन पर पड़ी। काहिरा अनिका को रोकते हुए बोली, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। अनिका काहिरा को देखने लगी। काहिरा ने सचिन की कॉलर पकड़कर भीड़ के बाहर ले आई और बोली, नोटिस बोर्ड पर भीड़ क्यों लगी है? सचिन सीधा खड़ा होकर बोला, नोटिस बोर्ड पर नोटिस लगा हुआ है कि दस दिन बाद एक फंक्शन होगा, वह फंक्शन किसी और कॉलेज के साथ होगा और जो भी इसमें पार्टिसिपेट करना चाहता है वह जाकर अपना नाम लिखवा सकता है। काहिरा कुछ सोचते हुए बोली, मतलब तुम सब इसी फंक्शन की बात कर रहे थे? सचिन और अनिका ने हाँ में अपना सिर हिला दिया। काहिरा खुशी से उछलते हुए बोली, हम सब पार्टिसिपेट करेंगे। सचिन काहिरा को अजीब नज़रों से देखने लगा। सिर्फ सचिन ही नहीं, पीछे से आते रोनी और श्रेया भी काहिरा को अजीब नज़रों से देखने लगे। एक अनिका ही थी जो उसे अजीब नज़रों से नहीं देख रही थी। काहिरा ने तीनों को देखा और बोली, what happen, तुम सब मुझे ऐसे क्यों घूर रहे हो? रोनी बोला, अगर तुम्हें पार्टिसिपेट करना है तो करो, लेकिन हम सबको क्यों बोल रही हो, मैं तो नहीं करने वाला पार्टिसिपेट, मैं पहले बता रहा हूँ। काहिरा एक शैतानी मुस्कुराहट लिए बोली, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। काहिरा की बात सुनकर सबने एक राहत की सांस ली, लेकिन अनिका काहिरा को आंखें फाड़े देखने लगी क्योंकि उसे पता था काहिरा वही करती है जो उसे करना होता है और अगर कोई सीधे तरीके से ना माने तो वह उसे किसी और तरीके से अपना काम निकलवा ही लेती है। काहिरा श्रेया से बोली, श्रेया तूने कहा था कि तू एक कपल डांस करने वाली है और अनिका भी, लेकिन कोई बात नहीं, मैं तुम दोनों के लिए कोई ना कोई पार्टनर ढूंढ ही लूंगी। रोनी ने जैसे ही सुना कि श्रेया किसी और के साथ डांस करेगी तो वह जल्दी से बोला, नहीं उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, मैं तो वैसे भी पार्टिसिपेट करने वाला हूँ तो मैं ही तुम्हारा पार्टनर बन जाऊंगा। सचिन भी एक नकली हंसी हंसते हुए बोला, मैं भी पार्टिसिपेट कर रहा हूँ तो मैं भी अनिका का पार्टनर बन जाऊंगा। काहिरा थोड़ा सा ड्रामा करते हुए बोली, अरे नहीं नहीं, तुम दोनों कैसे इन दोनों की हेल्प करोगे, तुम दोनों को तो वैसे भी पार्टिसिपेट नहीं करना ना, मैं किसी और को ही इनका पार्टनर बनाऊंगी। रोनी बोला, I am sorry, आज के बाद ऐसा कुछ नहीं होगा। सचिन भी बोला, अच्छा I am sorry मेरी माँ, अब तो मेरी बात मान लो। काहिरा ने एक सेटिस्फैक्शन भरी मुस्कान के साथ बोली, ओके किया माफ, लेकिन नेक्स्ट टाइम नो ऑब्जेक्शन। सबने एक साथ हाँ में सिर हिला दिया। काहिरा अपना नाम लिखवाने स्टाफ रूम की तरफ जाने लगे। रोनी, सचिन, अनिका और श्रेया भी काहिरा के पीछे पीछे जाने लगे। आरआर कॉरपोरेशन रियांश अपने केबिन में बैठा अपने काम में डूबा हुआ था। तभी एक लड़की जिसने एक बहुत ही रिवीलिंग ड्रेस पहनी थी वह बिना नॉक किए अंदर आ गई। रियांश काम करते हुए ही बोला, मन्यक तुम वह फाइल लेकर आए हो ना? सामने से कोई जवाब ना पाकर रियांश ने सिर उठाकर देखा। अपने केबिन में किसी लड़की को देख रियांश अपनी आंखें छोटी कर बोला, तुम कौन हो और बिना मेरी परमिशन के मेरी केबिन में आने की हिम्मत कैसे हुई? वह लड़की कैट वॉक करते हुए रियांश के पास आई और रियांश की गोद में बैठते हुए बोली, baby do not you remember me, never mind, I have come so now I will never let you forget me. एक तो रियांश उस लड़की के बिना परमिशन के केबिन में आने से पहले ही गुस्सा था, ऊपर से उस लड़की के उसकी गोद में बैठने से तो जैसे उसका गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच गया। रियांश ने उस लड़की को उठाकर खुद से दूर झटक दिया और दांत पिसते हुए बोला, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी गोद में बैठने की और आखिर तुम हो कौन और क्यों जबरदस्ती मेरे गले पड़ रही हो? वह लड़की रियांश के दूर झटकने से वह लड़की लड़खड़ाते हुए सीधी खड़ी हो गई। रियांश के धक्का देने से पहले तो उसके चेहरे पर गुस्सा साफ साफ झलकने लगा, लेकिन फिर वह लड़की मुस्कुराते हुए बोली, बेबी तुम मुझे भूल गए तो क्या हुआ, मैं तुम्हें याद दिलाती हूँ ना। वह लड़की अपनी कमर पर हाथ रखकर बोली, मैं हूँ सोफिया, तुम्हें याद है तुमने छह महीने पहले पेरिस में सड़क पर मुझे गुंडों से बचाया था, उसके बाद मैंने तुमसे कहा था कि हम जल्द ही मिलेंगे और मैं तुमसे शादी भी करूंगी। सोफिया की बात सुनकर रियांश का सिर चकराने लगा था, मतलब इतनी ढीठ लड़की उसने अपनी जिंदगी में नहीं देखी। रियांश ने अपने सिर पर हाथ रख लिया और एक गहरी सांस लेकर अपने गुस्से को कम करते हुए बोला, तुम जो कोई भी हो I really don't care, so please यहाँ से चली जाओ इससे पहले कि मैं तुम्हें धक्के मारकर निकालूं। सोफिया बोली, बेबी तुम मुझसे इतना चिढ़ क्यों रहे हो, एक बार मेरी तरफ ध्यान से देखो, मैं कितनी सेक्सी और हॉट हूँ, तुम्हें मेरी जैसी लड़की कहीं नहीं मिलेंगी, तुम भी सिंगल मैं भी सिंगल, तो फिर तुम ऐसे क्यों बिहेव कर रहे हो? रियांश मुस्कुराते हुए चेयर पर बैठ गया और बोला, तुम्हें किसने कहा कि मैं सिंगल हूँ, मैं पहले से ही कमिटेड हूँ। सोफिया गुस्से में बोली, तुम झूठ बोल रहे हो मुझसे पीछा छुड़ाने के लिए। रियांश बोला, तुम मेरे लिए इतनी इम्पोर्टेंट नहीं हो कि मुझे तुम्हारे लिए झूठ बोलना पड़े। रियांश की बात सुनकर सोफिया गुस्से में बोली, अच्छा तो मुझे भी तो मिलाओ उस लड़की से जिसके बारे में सोच कर ही तुम इतना मुस्करा रहे हो। रियांश डोर की तरफ देखकर बड़े प्यार से बोला, अब क्या बाहर ही खड़े रहने का इरादा है या अंदर भी आओगी? रियांश के बोलते ही सोफिया भी डोर की तरफ देखने लगी जो धीरे धीरे खुल रहा था। उस दरवाजे से एक लड़की ऑरेंज कलर के सूट में अंदर आई। उस लड़की के चेहरे पर डर और झिझक साफ देखी जा सकती थी। रियांश अपनी seat. So don't forget to share your review and comment your best part of an story. और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आप हमारी नई कहानी पहले पा सकें। And if you like my story so comments your feelings with heart emoji. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए राधे राधे।